रहे हैं Exam Tour. आपसे बता दें BPSC 17th को लेकर, यानी BPSC 70 की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बड़ी खुशखबरी है। वैकेंसी की बात कीजिएगा तो बहुत बड़ी संख्या में वैकेंसी होगी, लेकिन ये क्या अंतिम वैकेंसी होगी इस पर भी विचार कीजिएगा। अभ्यर्थी की बात कीजिएगा तो लगभग 10 से 12 लाख अभ्यर्थी भरेंगे। आखिर कारण क्या हो सकता है, क्या क्या परिवर्तन हो सकता है, क्या ये BPSC के द्वारा अंतिम वैकेंसी लिया जाएगा या इसके बाद कब आएगा, इन सारे चीज को लेकर मेरे साथ अनिमेश शुक्ला सर हैं, उनसे चर्चा करेंगे और जानेंगे कि क्या क्या इसमें नया वैकेंसी ऐड हो सकता है, यदि ऐड होगा तो कितना ऐड होगा। बहुत सारे लोग कह रहे हैं 1500 आ सकता है, 2000 आ सकता है, 1200 आ सकता है, इसकी क्या सच्चाई है? सर आपका स्वागत है एग्जाम में।
धन्यवाद।
और सर विद्यार्थी सीट को लेकर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन में है, सीट कितना रह सकता है?
इतना तो क्लियर है कि पिछले पाँच दस जो परीक्षाएं हुई हैं उसमें यह सर्वाधिक में रहेगा।
हम्म।
चौसठवीं से ज़्यादा सीट रहने की संभावना है।
आप बोल रहे चौसठवीं से ज्यादा रहेगा।
जो हम्म जो कि अठारह सौ के आसपास था तो दो हज़ार का भी आंकड़ा पकड़ सकता है।
हम्म। हम्म। ऐसा क्यों सर?
क्योंकि इसमें कुछ नए पद क्रिएट हुए हैं, जिसमें ब्लॉक एजुकेशन अफसर का पोस्ट है तो उसमें चूंकि ब्लॉक हमारे यहाँ पाँच सौ चौंतीस से ऊपर तो ब्लॉक ही है, तो यदि एक एक पद भी सृजित किया जाएगा तो छः सात सौ तो वही वैकेंसी होगी।
हम्म। हम्म।
जी।
वही सर एक और आप बोल रहे थे कि अंतिम वैकेंसी हो गया, ये इसका अर्थ क्या है?
और देखिए, चूंकि चुनावी समय चल रहा है, अभी संसदीय चुनाव हो रहे हैं, इसके बाद राज्य स्तर पर चुनाव होगा, तो उस चुनाव के पहले ये आखिरी वैकेंसी है। ये नहीं कि हमेशा के लिए आखिरी वैकेंसी है।
हम्म।
चुनाव के बाद फिर नई सरकार आएगी, अपने नई रीति के हिसाब से वो करेगी।
हम्म।
यदि यही सरकार रिपीट होती है तो चीजें कंटिन्यू करेंगे,
हम्म। मतलब सरकार चाहेगी कि जितना सीट खाली है इसको सभी निकाल दिया जाए चुनाव को लेकर।
क्योंकि सरकार तो चाहती है ना कि भाई ये तो एक चुनावी उपक्रम भी है और ये तो वादा भी है कि हम इतने लोग नौकरी देने का वादा किए हैं और हमने इतनी नौकरियां दे दी।
हम्म। हम्म।
देखिए कि पक्ष हो या विपक्ष हो, इस मुद्दे पर वो बात कर रहा है।
हम्म।
अभी चुनाव का समय है, आप भाषणों को देख लीजिए, सबके केंद्र में गरीबी से हटकर बड़ा मुद्दा बन गया है बेरोजगारी, और बेरोजगारी की जब बात होगी तो रोजगार देने की बात होगी।
हम्म। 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 सर इसमें क्या क्या जो आप बोल रहे थे अभ्यर्थी ज्यादा हो सकते हैं, क्या क्या कारण हो सकते
एक सबसे बड़ा कारण है कि BPSC पिछले साल लगातार दो दो पीटी लगातार लिया, दो दो मेंस लगातार लिया, मतलब पिछला कैलेंडर उसका काफी कॉम्पैक्ट था। अभी आपने देखा होगा कि सत्तरवीं BPSC का लगभग एक साल से नोटिफिकेशन आउट है और कैलेंडर में वो डेट अनचेंज्ड है, हर बार वो डेट आ रहा है, तीस सितंबर को BPSC का पीटी होगा।
हैं?
तो जितने भी, चाहे वो बिहार सरकार की तैयारी करने वाले बच्चे हों, झारखंड की तैयारी करते हो, यूपीपीएससी की तैयारी करते हो या यूपीएससी की, और या एसएससी वाले ही बच्चे जो हैं वो सब कंबाइंड रूप से इस परीक्षा को भरेंगे।
हम्म।
जी।
जो ग्रेजुएशन किए हैं, मान लीजिए इस बार किए हैं, उनके पास भी चार पांच माह मौका मिल सकता है।
क्योंकि यह मई जून के आसपास तक सारा नया वैकेंसी का ये हो जाता है। जब बच्चे पिछले सत्र में हैं वो नए सत्र में आ जाते हैं, फिर नया ग्रेजुएशन आ जाता है, तो एक पूरी की पूरी नई पौध भी इस परीक्षा को देगी, क्योंकि परीक्षा पास करने के बाद भी BPSC के लिए तीन चार महीना उनको टाइम मिल जा रहा है।
मिल जा रहा है। सर क्या रणनीति होना चाहिए थोड़ा सा विद्यार्थी को, जिनको पांच माह किसी को समय मिल रहा है, किसी को एक साल से मालूम है कि एग्जाम इस समय लिया जाएगा, उनमें और कैसे फाइट हो सकता है?
हाँ,
सीट की संख्या है तो एसएससी वाले भी डाल देंगे और जो भी है सभी लोग डालेंगे।
कट ऑफ बढ़ेगा इससे, हम्म। क्योंकि जब बहुत मल्टीपल तरह के लोग जाते हैं तो किसी न किसी एक के नेचर से परीक्षा का नेचर मैच कर जाता है और कट ऑफ ऊपर हो जाता है। तो ऐसे में आप इसको हल्के में ना लें। जैसे मान लीजिए पिछली बार यदि नब्बे में सिलेक्शन हुआ है जनरल का, तो इस बार मान के चले कि वन थर्ड निगेटिव के बावजूद भी पंचानवे में होगा, तो अब अपनी तैयारी सौ की रखें। तो निगेटिव मार्किंग में सौ कहना आसान है, लाना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए विद्यार्थी को कोर कंसेप्ट को समझकर पढ़ना होगा, जैसा कि हम लोग अपने यहाँ पढ़ाते भी हैं कि आप कोर कंसेप्ट में फैक्ट का कोई अंत नहीं है, यदि आपका कंसेप्ट स्ट्रांग है तो you can derive the facts as well. वो भी
सर यदि दो चार पांच सब्जेक्ट जिसको वरीयता दिया जाए चूंकि bpsc के अनुसार से, तो किस पर विशेष फोकस करना है? मान लीजिए जो ज्यादा पूछता है उस पर ज्यादा ध्यान देना है, किन किन को आप?
तीन सब्जेक्ट को तो वरीयता देना ही है। हिस्ट्री तीस से ऊपर सवाल रहते हैं, साइंस तीस से ऊपर सवाल रहते हैं और जनरल करंट अफेयर्स ये लगभग तीस से चौंतीस सवाल पिछली बार आया था, तो ये नब्बे हो जाता है तीन ही विषय मिलाकर। लेकिन हमारा कहना है कि आप किसी को कमजोर मत समझिए, थोड़ा बहुत सबका महत्व रहता है। जैसे पॉलिटी दस बारह सवाल ही आता है, लेकिन दस बारह के दस बारह सही होते हैं। यदि अपने यदि मैथ्स है वो डिफरेंस पैदा करता है, यदि दस के दस मैथ आप नहीं बना पाएंगे, लेकिन यदि पाँच सात बनाते हैं और कोई आदमी एक दो बनाता है तो ये वहीं पर डिफरेंस पैदा कर देता है। तो मेरा एक स्ट्रेटजी है कि रोज आप मैथ्स बनाएं आधे घंटे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सेट से, रोज आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एक सेट कम से कम प्रैक्टिस करें, हमारे जो टेस्ट सीरीज है उसको प्रैक्टिस करें और कम से कम जो करंट अफेयर्स की कोई भी एक किताब रेगुलर पढ़ें।
रेगुलर।
आजकल विद्यार्थियों में गलती क्या हो रही है कि वो यूट्यूब से करंट पढ़ते हैं, वैसे करंट परीक्षा में आते नहीं। नहीं,
मतलब सर जिस तरह आप बोल रहे हैं कि 2000 के आसपास वैकेंसी रह सकता है, कुछ कम भी हो सकता है, 1500 भी आ सकता है, या इतना मान के?
ये तो हम लोग मतलब फॉर्चून टेलर है नहीं, लेकिन संभावना है कि पंद्रह सौ से कम किसी भी सूरत में कम नहीं होना चाहिए।
इससे कम नहीं।
नहीं, क्योंकि लंबे समय के बाद वैकेंसी है, जो इस बजट ईयर का है वो भी नियोजन प्राप्त हो चुका है, अगली रिक्तियां भी प्राप्त हो जाएंगी, तो दो रिक्तियों को मिलाने पर वो हो जाता है उतना।
सर ये जो भर्ती है, चूंकि इस बार प्रीलिम्स बहुत हाई होगा, प्रीलिम्स का जिस तरह आप कट ऑफ बोल रहे हैं या प्रश्न का लेवल हो या कुछ भी हो, चूंकि प्रीलिम्स पास करना उसके बाद मेंस के लिए जाना ये बहुत कठिन हो सकता है।
प्रीलिम्स पास कर जाना या आधी चुनौती को जीत जाने के बराबर है। हाँ, क्योंकि हमने देखा है कि जो लोग प्रीलिम्स अच्छे बच्चे नहीं कर पा रहे हैं तो मेंस में लिखने की क्षमता है, पीटी नहीं हुआ, और जिनकी पीटी हो रही है उसमें सबका तो नहीं, लेकिन कुछ लोगों को मेंस लिखने में बहुत दिक्कत है, क्योंकि वनडे एग्जाम के मास्टर्स हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस लड़ गए तो उसमें दिक्कत हो जाती है।
जो।